किसान साथियों नमस्कार। Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है व्यवहारिक खेती का तीसरा भाग, जिसमें हम बात कर रहे हैं जैविक नियंत्रण कीट की, यानी कि Biocontrolagents की। आज हम बात करेंगे कि ये कितने प्रकार के होते हैं। दूसरी बात करेंगे कि इनके हमें क्या लाभ होते हैं और क्यों हम इन्हें प्रयोग करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इसे मुख्यतः हम चार भागों में बांट सकते हैं। ये चार प्रकार के होते हैं। वैसे तो सात प्रकार के होते हैं, पर मैं यहाँ पर चार की चर्चा कर रहा हूँ। पहला है fungus, जो मैंने बताया था आपको, जिसे हम फफूंद भी कहते हैं या fungus भी कहते हैं। दूसरा है बैक्टीरिया, जो कि एक जीवाणु है। तीसरा है virus, जो कि एक विषाणु है। ये मैंने थोड़ा आपको वीडियो नंबर एक में भी बताया था। और चौथा है प्रोटोजोआ, जो परजीवी होते हैं और एक कोशीय होते हैं। यहाँ पर जो हमारा मैंने शुरू किया है, इसका जो स्कोप है, हम किन बातों की चर्चा करेंगे, हम इन दो की चर्चा बिल्कुल नहीं करेंगे। हमें जो मुख्यतः चाहिए वो ये दो प्रकार के Biocontrolagents की हम बात करेंगे। एक है fungus और दूसरा है बैक्टीरिया, जिनका के सबसे अधिक प्रयोग आपकी खेती में होता है। अब आइए देखते हैं कि इनके लाभ क्या हैं और हमें इन्हें क्यों प्रयोग करना चाहिए। पहला लाभ है कि ये पर्यावरण के अनुकूल है, ये किसी पर निर्भर नहीं है, आत्मनिर्भर है और पर्यावरण पर यानी हमारे वातावरण पर कोई भी दुष्प्रभाव नहीं डालते। ऐसा कोई नहीं होता, अगर इनका प्रयोग करते हैं तो उससे हवा, पानी या मिट्टी में दूषित होती है या कोई अलग से रोग आते हैं जिस प्रकार के केमिकल करने पे आते हैं। दूसरा है ये शत्रु कीट जो होते हैं, जो मैंने बताया था ज़मीन के अंदर होते हैं या पेड़ पौधों पर होते हैं, उनको ख़त्म करता है। ये है इसका दूसरा लाभ। तीसरा है कि जब इनका प्रयोग करते हैं तो ये मनुष्य के लिए कोई भी हानिकारक नहीं है। जिस प्रकार से हम पेस्टिसाइड का प्रयोग करते हैं छिड़काव के द्वारा या ज़मीन में डालने पर भी, उनका प्रयोग करते हुए भी मनुष्य पर बहुत हानिकारक प्रभाव पड़ता है और चूंकि फलों पर भी पड़ता है, इसलिए अंत में वह मनुष्य पर ही प्रभाव डालते हैं। ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है। तीसरा है कि ये कीट प्रतिरोधी नहीं है। कीट प्रतिरोधी का अर्थ मेरा ये है कहने का यहाँ पर कि इनके बार-बार प्रयोग से ऐसा नहीं होता कि अगली बार ये काम नहीं करेंगे, या कोई भी कीट जिसके विरुद्ध इन्हें प्रयोग किया जाता है कि उसके अंदर इनकी प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाएगी, जिस प्रकार के केमिकल पेस्टिसाइड में होता है। इस प्रकार हल्का, इस बार हल्का पेस्टिसाइड यूज किया है तो अगली बार उससे तेज आता है, एक साल बाद उससे तेज आता है। इससे हमारी लागत भी बढ़ती जाती है और हमारे को खुद पर भी और वातावरण पर भी गलत प्रभाव पड़ता है। इसलिए ये कीट प्रतिरोधी नहीं है और हम ये कह सकते हैं कि वातावरण पर भी इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ता।
अगर हम ये कहते हैं कि इनको हमें क्यों करना चाहिए प्रयोग, लाभ मैंने बता दिए, एक ये कारण है, एक ये है कि ये हानिकारक कीटों से निपटने का एक प्राकृतिक तरीका है। इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, ये प्राकृतिक हैं और हमें प्रकृति से ही लेकर इनको तैयार किया गया है और इनको बनाया गया है। इसमें किसी भी केमिकल का प्रयोग नहीं होता इन्हें तैयार करने में। दूसरा है, हमें क्यों प्रयोग करने चाहिए कि ये महंगे भी नहीं है, ये बहुत अधिक महंगे नहीं आते, बहुत सस्ते आते हैं, जो कि हम आगे देखेंगे। तीसरा है कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं है। जब हम इनका प्रयोग करते हैं, अगर फलों पर भी करते हैं, पेड़ों पर भी करते हैं, ज़मीन पर करते हैं, उसका कोई भी दुष्प्रभाव हमारे फलों के अंदर या पेड़ों के अंदर या ज़मीन के अंदर नहीं आता, इसलिए ये हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं है और इनसे कोई नुकसान नहीं होता। और अंत में चौथा है, वैज्ञानिक रूप से सिद्ध है, प्रमाणित है, यानी वैज्ञानिकों ने यह प्रमाण दे दिए हैं कि ये खेती में अगर इनका सही तरीके से प्रयोग किया जाए तो ये बहुत लाभकारी होते हैं। अब किस प्रकार प्रयोग किया जाए, आइए हम उस पर चर्चा करें। इसमें अब हम बात करेंगे हम कौन-कौन से जैव नियंत्रण कीट या Biocontrol एजेंट का प्रयोग करेंगे। मुख्यतः ये अगर हम बात करें तो दो प्रकार के होते हैं। पहला है फफूंद या fungus और दूसरा है बैक्टीरिया या हमारा जीवाणु। अब इसमें जो हम ये fungus है, कौन-कौन सी fungus आती हैं जो हमारे ये जैव नियंत्रण कीट के काम करती हैं और उनके क्या-क्या नाम होते हैं। तो इसमें हम मुख्यतः ये पांच fungus प्रयोग करते हैं जो बाजार में आसानी से उपलब्ध है। पहली है ट्राइकोडर्मा स्पेसीज। आप ये देखिए जो कल मैंने पढ़ा था एस पी पी, आप जानते होंगे ट्राइकोडर्मा के दो वेरिएंट आते हैं, एक आता है हर्जेनियम और एक आता है विरिड। तो उनमें से कौन सा है हम यहाँ पर इसकी चर्चा नहीं करेंगे, ट्राइकोडर्मा की बात करेंगे। तो पहला है ट्राइकोडर्मा, दूसरा है पैसिलोमाइसिस लिलासिनस। पैसिलोमाइसिस लिलासिनस भी एक fungus है और ये ज़मीन में जो रोग होते हैं, fungus के विभिन्न प्रकार के fungus के रोग होते हैं, उनको कंट्रोल करने के काम आती है। इसी प्रकार ट्राइकोडर्मा भी होता है। तीसरी है बवेरिया बशियाना। बवेरिया बशियाना ये भी एक fungus है, लेकिन इसका प्रयोग अधिकतर हम फॉयलर स्प्रे में करते हैं, यानी छिड़काव के द्वारा करते हैं, इसे पानी में घोलकर प्रयोग करते हैं। किस प्रकार करते हैं ये हम आगे बताएंगे।
चौथा है मेटारिजियम एनेसेपोली। ये भी पौधों में पाए जाने वाली जो फसल होती हैं उनमें पाए जाने वाली विभिन्न प्रकार के कीटों को, जो उनमें कीटों के द्वारा fungus हो जाती है या वैसे भी fungus मिलती है, उन विभिन्न प्रकार की fungus को और कीटों को भी ये कंट्रोल करती है। और इसका प्रयोग भी हम अधिकतर फॉइलर स्प्रे में करते हैं और भी एक दो चीज़ में करते हैं। चौथा है वर्टिसिलियम लेकानी। ये भी कीटों द्वारा जनित विभिन्न प्रकार के रोगों को जो आपकी फसलों में लगते हैं, एफिड है, थ्रिप्स है, इस प्रकार उनको कंट्रोल करने के काम में आती है। इसका भी प्रयोग हम अधिकतर फॉइलर स्प्रे में यानी छिड़काव के द्वारा करते हैं। दूसरे प्रकार के होते हैं बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया श्रेणी में आते हैं, इसे हम श्रेणी भी कह सकते हैं कि कौन सी श्रेणी है। तो हमारे जितने भी उत्पाद हैं या जितने भी ये कीट हैं, इनको हम दो श्रेणी में बांट रहे हैं। एक है fungus, जिसमें हमने ये पांच बताए हैं, ये पांच fungus पर आधारित हैं Biocontrol एजेंट, और ये तीन हैं जो हमारे बैक्टीरिया पर आधारित हैं। उनमें से पहला है सुडोमोनास फ्लोरोसेंस। मैं इसका बहुत प्रयोग करता हूँ, बीज उपचारित करने में भी करता हूँ, ज़मीन में भी करता हूँ। ये ज़मीन में पाए जाने वाले बहुत सारे fungus को ख़त्म करता है और इसका स्प्रे आप, इसका उपयोग आप स्प्रे में भी कर सकते हैं, पौधों पर, सब्जियों पर ये बहुत अधिक लाभकारी पाया गया है। दूसरा है बेसिलस सबटिलिस। देखिए बेसिलस अगर हम लिखेंगे तो हमें एसपीपी लिखना पड़ेगा, हमें पता नहीं बेसिलस की कौन सी जाति है, वो सबटिलिस है या थुरिंजेसिस है। तो यहाँ पर ये आपको क्लियर हो गया, बेसिलस सबटिलिस ये एक मतलब पर्टिकुलर टाइप की बैक्टीरिया है। दूसरा है बेसिलस थुरिंजेसिस, ये भी एक पर्टिकुलर टाइप का बैक्टीरिया है। ये आपके अधिकतर जमीन में पाई जाने वाली fungus को ख़त्म करने के काम आता है। fungus को fungus भी ख़त्म करती है, उसके ऊपर कार्य करके उसको कंट्रोल करती है, और बैक्टीरिया भी काम करते हैं जो कि एंटीबायोटिक टाइप के होते हैं। और एक है ये बेसिलस थुरिंजिएंसिस, इसका प्रयोग आपको अधिकतर जो फसलों के ऊपर छिड़काव में है उनमें किया जाता है। ये बेसिकली जो साधारण रूप से मैंने दो श्रेणियों में बांटे हैं, आपको पता होना चाहिए कि ये फफूंद नाशक हैं और ये बैक्टीरिया नाशक हैं। ये फफूंद को भी ख़त्म करते हैं, बैक्टीरिया को भी ख़त्म करते हैं और ये फफूंद को ख़त्म करते हैं। विभिन्न प्रकार की फफूंद जो हमारी ज़मीन में और पौधों में पाई जाती है, और कीटों को भी जो आँखों से भी देख सकते हैं और जिन्हें नहीं देख सकते उनको भी।
अब हम इनकी थोड़ी डिटेल में चर्चा करेंगे। वो जो डिटेल में चर्चा है वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा और उसी के साथ ये जो मेरी दूसरी नंबर की वीडियो थी, दूसरी और आज की तीसरी और चौथी, इन तीनों को मिलाकर एक डॉक्यूमेंट मैं अपलोड करूंगा अगली वीडियो के साथ में। देखते रहिए Amazing Kisan की व्यवहारिक खेती। इसमें आपको बहुत अधिक जानकारी डिटेल रूप में मिली मिलेगी, इसीलिए मैं इनको छोटी-छोटी वीडियो में बना रहा हूं ताकि लोग आराम से देख सकें और देखने के बाद फिर वो डॉक्यूमेंट डाउनलोड कर अपने पास रख सकें ताकि जब भी प्रयोग करें तो उनको देख ले। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।